NZXT ब्रेंड ने अपने दो नए कूलर को अनाउंस किया है यहाँ पर फिलाल मेरे पास 280 mm के साइस में दो नए लिक्वीड कूलर अविलेबल है यह जो लिक्वीड कूलर है इसमें थोड़ा सा डिस्प्ले में आपको चेंजेस देखने मिलेंगे अगर आप एलीड सीरिस के साथ कंपेर करते हो अगर मैं बात करूँ प्रिवेस जेनरेशन की जैसे की क्रैकन जेट सीरिस के कूलर आपको देखने मिलते थे उसमें भी आपको डिस्पले देखने मिलता था उसकी डिस्पले से अगर इसकी डिस्पले पर कमपेरिजन किया जाय तो इस बार चेंजेस हुआ है काफी जादा improvement किया है display में खास करके तो देखते हैं इस बर क्या कुछ brand ने नया किया है आज की इस liquid cooler में NZXT brand ने हमें दो liquid cooler send किया है Kraken Elite और एक non-elite version है मतलब वो थोड़ा different cooler है अगर आपने चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करके रखें क्योंकि उसकी वीडियो में जल्दी अपने चैनल पर लाऊंगा फिलाल यह जो liquid cooler है इसके box के अंदर आपको कौन-कौन से content देखने मिलते हैं वो ज़रा आप देख लीजिए ध्यान से सबसे पहले आपको यह user manual देखने मिलेगा बहुत ही अच्छा user manual है मैंने खुद से read किया, खुद से install किया देखो जादा installation में आपको कोई मघजमारी करने की ज़रूत नहीं है जादा problem face नहीं करने पड़ीगी बहुत easy सा process है अगर आप अच्छे से read कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा कोई भी platform पे easily अपने cooler को install कर सकते हो यहाँ पर आपको एक RGB controller देखने मिलता है आप इसे hub भी कह सकते हैं फिलाल इसमें आपको 3 input port दिये गए हैं मतलब अगर आप एक और extra fan लगाना चाहिए तो वो भी insert कर सकते हैं अपने controller के साथ sync करवा सकते हैं दो fan हमारा है तो दोनों fan attach हो जाएगा easily उसके बाद यहाँ पर आपको LGA और AM5 जो latest platform है Intel और AMD की दोनों की आपको kit देखने मिल जाती है mounting bracket है यहाँ पर आपको और भी सारे cable मिल जाएंगे connectivity के लिए और यहाँ पर आपको दो fan देखने मिलते हैं जो की 140 mm के हैं 140 mm के दो fan मिलेंगे तभी आप 280 mm के radiator पर install कर सकते हो यह हमारा 280 mm का radiator है अब देखो यहाँ पर जो radiator है 280 mm का है यह तो आपको पता है बॉक्स पर भी लिखा था build quality काफी अच्छी है NZXT का product है तो अच्छा ही product बनाते हैं यह बाकी यहाँ पर जो tube का use किया गया है इस बार यहाँ पर rainforest nylon braided sleeves का cable यूस किया गया है मतलब इसके ओपर जो sleeves लगी हुई है वो nylon किये durable होती है अगर आप use करोगे तो आपको भी लगेगा कि इसमें तूटने का कोई chance नहीं होगा बाकी यहाँ पर आपको एक cover देखने मिलेगा अगर आप इस cover को निकाल देते हो तो हो सकता है आपका thermal paste यहाँ वाँ लग जाए इसलिए जब install कर रहे हो तब इसे निकालना इस पर आपको pre-applied thermal paste देखने मिलता है copper की आपको circle में एक round dial मिल जाती है मतब पूरी यह plate जो है आपके 13 generation के processor को भी easily cover कर लेती है बाकी यहाँ पर आप देख रहे हैं इसके ओपर जो film लगा हुआ है उसके निचे हमारी जो display वो matte finish है इसके अंदर आपको ASTEC का pump का use किया गया है 7 generation का ASTEC pump है तो जो इसमें liquid flow होता है वो बहुत ही silently flow होता है pump का आवाज जादा नहीं है NCXT ने इसमें F-series के fan को use किया है इस fan के अंदर जो LED का placement है वो 8 individual LED है addressable है बाकी यहाँ पर fan को installation करते वक्त मुझे कोई भी problem face नहीं करने पड़िये इसमें high static air pressure create होता है तो आपका जो heat रहता वो अच्छी तरीके से निकल पाता है आपके radiator के थुरू बाकी यहाँ पर अगर मैं liquid cooler की installation की बात करूँ तो मैंने बहुत easily install कर लिया था देखो मैंने अकेले इस पूरे liquid cooler को install किया था काफी सारे लोग सोचते कि इसमें एक या दो लोग की जरुवत तो पड़ेगी लेकिन मुझे ऐसा कोई जरुवत नहीं पड़ी आप अराम से मैंने जैसा install किया वैसे या आप भी install कर सकते हो और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने liquid cooler को जैसी on किया सबसे पहले आपको NZXT के लोगो देखने मिलते हैं डिस्पले का size देखो काफी अच्छा कासा है डिस्पले के बारे में अभी हम बात करते हैं फिलाल इसका on होते हुए आप procedure देखलो कैसा है और यह जो liquid cooler है इसमें आपको CPU, GPU दोनों के ही temperature वगेरा शो होंगे 2.36 inch का display मिल जाता आपको TFT panel वाला display है बाकि आपको 640 by 640 का resolution देखने मिलता है quality काफी अच्छी की गई है इस बार और brightness आपको 690 की देखने मिलती है 60 Hz का आपको refresh rate वाला आपको display देखने मिलता है देखो अगर आप NZXT के previous cooler से compare करोगे तो इस बार इनोंने resolution अच्छा दिया है screen size बड़ी दिये काफी सारे लोग ये भी comment करते थे कि थोड़ी screen size बड़ी मिल जाती तो बहुत अच्छा होता लेकिन इस बार NZXT ने लाकर दिखाया है आपको अच्छी खासी screen size भी बड़ी है और आपको resolution भी अच्छा मिलता है तो आप जो भी picture इसमें display पर show करोगे वो आपको अच्छी quality के साथ दिखता है ये जो NZXT का cam software है ना इसमें दुनिया भर की चीज़े दी गई है मतलब यहाँ पर मैं individual fan की एक-एक LED को भी अलग-अलग color assign कर सकता हूँ क्योंकि इसमें जो fan में LED इसका use किया गया है वो addressable ARGB है मतलब एक single LED को आप अलग-अलग color pattern में set कर सकते हैं बाकि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अलग-अलग wayo form को भी set कर सकता हूँ fan की एक-एक brightness को भी आप low या dim कर सकते हैं जाद जाद इसमें display आले option में अगर आपको मैं दिखाओ तो यहाँ पर image का आपको एक option देखने मिलता है उसके बाद नीचे भी कई सारे option देखने मिलते हैं इसमें आपको CPU, GPU दोनों का accurate temperature बताता है अगर आप उसे color को भी change करना चाते हो तो कर सकते हो मतलब बहुत सारी चीज़े दी गई है अगर software को आप explore करोगे ना एक बार तो आपको बहुत सारी चीज़े देखने मिलेगी फिलाल मैं अगर चाओ तो इसमें clock भी set कर सकता हो अगर मुझे मतलब घड़ी देखना है अपनी watch को set कर सकता हो यहाँ पर मैं watch की जो brightness है उसे भी मैं कम जादा कर सकता हो यहाँ पर देख लो मतलब watch की नहीं डिस्पले की overall display की आप brightness कम जादा कर सकते हो फिलाल मैं यहाँ पर थोड़ा display की brightness कम रखता हो ताकि मेरे camera में overexposed ना हो ताकि आपको अच्छी तरीके से दिख पाए हर एक detail आपको display में display देखो इसकी काफी जादा bright है मैंने खुद यहाँ पर सामने से देखा है इसमें आपको music का भी एक option देखने मिलता है अगर आप background में कोई music play करोगे तो आपको इस तरीके का कुछ effect देखने मिलेगा जैसा कि आपको display पर देखने मिल रहा है बाकि आप इसे bore नहीं होंगे मैं इसके बात की guarantee देता हूँ image वाले section पर आप click करके दिखाता हो अभी आपको यह देखो मैंने zip file को run किया है फिलाज zip file को आप इधर से upload कर सकते हो यह जो gif होती है इसमें जो image होती है यह आपकी जादा मतब जादा mb की नहीं होनी चाहिए जादा heavy file नहीं होनी चाहिए छोटी छोटी file को आप easily run करवा सकते हो यहाँ पर आप software में देख रहे हो आपको तुरन display पर दिखने लग जाएगा और upload का भी इसमें option दिया गया है मैं चाहिए तो यहाँ पर कोई भी image को upload कर सकता हो जैसे कि यह वाला मैं एक gif upload करके दिखाता हो अभी आपको इस तरीके से आपको set करना है save पर click करोगे तो आप easily अपने जो display है उस पर save कर सकते हो किसी भी effect को बाकी इसमें देखो लाखो gif आपको मिलते हैं इंटरनेट पर आप किसी भी gif को set कर सकते हो तो इस तरीके से cam software में भी आपको बहुत सारे features देखने मिलते हैं मैं guarantee देता हूँ आप display के साथ खेलते रहोगे और जादा बोर नहीं होंगे क्योंकि इसमें आपको अलग-अलग color pattern वगेरा सब कुछ देखने मिलता है प्लस आप अपनी भी photo इसमें set कर सकते हो ध्यान रखना इसमें video नहीं चला सकते हैं यह नहीं कि आप video वगेरा सब कुछ चलाने लग जाओ वीडियो नहीं चला सकते हैं GIF अगरा set कर सकते हो quality देखो display की अच्छी है इसलिए मन भी करता है आप अच्छा खासा GIF लगाओ और थोड़ा आपने cabinet की look ना एकदम बढ़ जाती है जब भी कोई cabinet आपका देखेगा इस तरीके से display में आपके क्या कुछ हो रहा है तो थोड़ा interesting लगता है देखने में एक चीज़ तो माननी पड़ी की जो NZXT का cam software रेना वो बहुत ही accurately काम करता है और इसमें बहुत सारे आपको function देखने मिल जाते हैं आप इसकी जो display है इसमें आप किसी भी emoji को set कर सकते हो emoji यानि GIF को भी set कर सकते हो आप चाहे तो image भी लगा सकते हो अपनी कोई photo भी upload कर सकते हो तो अगर आप ये cooler लेने का plan कर रहे हैं तो आप comment section में ज़रूर बताना आप कौन से size का cooler लेने वाले हैं हमने इस cooler के cam software को देखा यूज करके काफी अच्छा लगा लेकिन क्या ये cooler अपने processor को under control रख सकता है मतलब temperatures को under control रख सकता है तो इसके लिए आगे आप देखते रहे है Cinebench का मैंने benchmark किया है processor जो हमारा है वो है Ryzen 5 3600 मैंने अपने system पर Cinebench को run करके test किया था तो यहाँ पर मैं आप temperature देख सकते हो 40 degree starting में temperature था हमारा और जैसे मैं Cinebench को run करता हो इसका जो temperature है वो आप देख सकते कितनी तेजी से बढ़ते जा रहा है तो यह जो cooler है हमारा बहुत ही accurately temperature को show करता है और यहाँ पर जो इसकी cooling capacity है वो भी काफी अच्छी है processor हमारा 100% use होने के बाद भी temperature around 80 तक touch हो पा रहा था 80 के अंदर ही यह जितना हो सके उतना रखने की कोशिस कर रहा था हमारा जो cooler है वो बहुत ही silentry learn कर रहा था इसकी जो fan noise है मुझे बहुत ही कम लगी क्योंकि मैंने deep cool के भी काफी सारे cooler यूज किये हैं अच्छे cooler भी मैंने काफी सारे यूज किये हैं air cooler भी यूज किया है तो उसके साफ से मैंने इसका performance जो है बहुत ही अच्छा देखने मिला है मुझे अगर आप 7000 series का Ryzen 5 यूज करोगे तो उसके साथ भी आपको बहुत अच्छा performance देखने मिलेगा मैं आपको recommend करूँगा 7000 series के आप Ryzen 7 तक के processor के साथ इसे use करो बहुत ही अच्छा performance देखने मिलेगा अगर आप Ryzen 9 के साथ यूज करना चातो तो भी कर सकते हो लेकिन Ryzen 9 के लिए मैं आपको recommend करूँगा 360 mm का liquid cooler ले लेना बहुत ही अच्छा performance देगा और यह जो इसकी series है Kraken Elite series इसमें जितने भी cooler आएंगे सारे के सारे cooler के अंदर आपको same pump का use होते होए दिखेगा तो इसका मतलब यहाँ पर जो आपको temperature इसमें दिख रहा है बड़े cooler में थोड़े से और कम temperature देखने मिलेंगे क्योंकि उसकी radiator की size बड़ी होती है लेकिन अगर मैं 240 mm के साथ compare करूँ तो इसमे 280 mm में आपको थोड़ी सी और अच्छी cooling देखने मिलेगी क्योंकि थोड़ा सा बड़ा size है fan की भी size बड़ी है pressure भी अच्छा कासा create करता है यह जो F-series का fan है तो इसके साब से यहाँ पर cooling मुझे बहुत ही अच्छी लगी है फिलाल यह वीडियो अगर आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को एक like जरूर करें अगर आपने Instagram के page को follow नहीं किया है तो follow करके रखें वहाँ पर बहुत ज़ल्दी update आपको मिल जाती है तो इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए देखते रही है M Machine Build